डिप्रेशन, स्ट्रेस और ओबेसिटी से सबसे ज़्यादा अगर कोई विश्व में तंग है तो वो भारत है। हम तरह तरह के आंकड़े भी देखते रहते हैं और बहुत सारे न्यूरो साइकेट्रिस्ट के हमने इंटरव्यू भी लिए हैं और सभी ये कहते हैं कि डिप्रेशन के मरीज बहुत ज़्यादा हैं। आज हमारे साथ बताने की तो ज़रूरत नहीं है, ब्रह्मा कुमारी का लोगो भी आप देख चुके हैं। ब्रह्मा कुमारी से निर्मल बहन जी हमारे साथ मौजूद हैं। एक बार पहले निर्मल बहन जी से बात करेंगे। बहन जी, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इस समय डिप्रेशन और स्ट्रेस को लेके है, क्या कहना चाहेंगे कि इतना, इतनी भीड़ कैसे बढ़ गई? हमारा भारत सबसे खुशहाल देश माना जाता था और अब कहते हैं कि मोर देन 60 से 7% आंकड़े हैं जो बताते हैं कि डिप्रेशन पेशेंट है। क्या ऐसी बाढ़ आई है जो इतने डिप्रेशन पेशेंट हो गए हैं?
ओम शांति। आज हम देखते हैं जिस भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था और जहाँ देवी देवताओं का वास होता था और घर घर मंदिर के समान होता था, लेकिन कारण क्या था? क्योंकि उनके जीवन के अंदर पवित्रता थी और उसके साथ साथ मधुरता थी। लेकिन आज इस दुनिया के अंदर हम देखते हैं पवित्रता की भी कमी है, मधुरता की भी कमी है और शक्तियों की भी कमी होती जा रही है। मॉरल वैल्यूज जो देवताओं के जीवन में थी, आज के मनुष्य के जीवन से वो मॉरल वैल्यूज घटती जा रही हैं। यही कारण है आज की इस दुनिया में डिप्रेशन का। साथ ही साथ हम देखते हैं दुनिया मशीनी होती जा रही है, युग मशीनी होता जा रहा है और जीवन के अंदर जो प्यार आपसी चाहिए था वो नहीं है। मनुष्य धन के पीछे तो भाग रहा है, लेकिन धन के पीछे संबंधों को छोड़ता जा रहा है। यही कारण है आज दुनिया के अंदर दिन प्रतिदिन तनाव बढ़ रहा है। इंसान अगर देखे क्या धन जिनके पास अथाह है, क्या वो लोग सुखी हैं? तो देखा जाएगा वो भी सुखी नहीं। तो इसका मतलब हमारी दौड़ केवल धन से पूरी नहीं होती है, हमारी जीवन के अंदर कुछ और भी चाहिए। लेकिन वो क्या है? जो जीवन के अंदर वैल्यूज थी, जिनके घटने से जीवन के अंदर दुख आया है, इसका मतलब है कि अगर जीवन के अंदर वो वैल्यूज आ जाएँगी तो फिर से वो बातें जो जीवन को खराब कर रही हैं वो समाप्त हो जाएँगी। तो हम अपने जीवन के अंदर उन वैल्यूज को लाने के लिए क्या करें, उसके लिए क्या ध्यान रखें? क्योंकि बहुत ज्यादा अहम और वहम की दुनिया के अंदर घुस करके इंसान डिप्रेशन में जा रहा है। ओवर थिंकिंग के कारण मनुष्य डिप्रेशन में जा रहा है। और कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि बिना मतलब के लोग ज्यादा सोच रहे हैं, जिनको सोचने की भी जरूरत नहीं है, और इसी कारण दुनिया के अंदर ये दुख दुविधाएँ बढ़ रही हैं। हमारे जीवन में वो शक्ति नहीं है और शक्ति के स्रोत को भी हम जानते नहीं हैं, शक्ति मिलेगी कहाँ से। जैसे आज हम देखते हैं बहुत बीमारियाँ हैं तो किसी को ये पता नहीं किस डॉक्टर के पास इलाज है, इसलिए वो हर डॉक्टर के पास घूम रहा है।
ये शारीरिक बीमारियों की बात है, लेकिन शारीरिक बीमारियों का कारण भी मन की बीमारी है। और मन क्यों बीमार है? क्योंकि हम व्यर्थ ज्यादा सोचते हैं, समर्थ सोचना हमें आता नहीं है। और जब तक हमारे पास समर्थ सोचने की समझ नहीं होगी तो जीवन सुखी कैसे होगा? तो समर्थ सोच आएगी कहाँ से? जब हमारे पास कुछ अच्छे विचार होंगे, चाहे वो हम अच्छे विचार कहीं से पढ़ें और चाहे किसी कहीं से सुने, तभी जीवन के अंदर पॉजिटिविटी आएगी और पॉजिटिविटी आने से हमारा जीवन जो है वो सुखी बन सकता है और हमारे जीवन से तनाव घट सकता है। ये हमारे ऊपर है, खुशी या तनाव, खुद करे चुनाव।
भिलई से हमारे साथ ब्रह्मा कुमारी माधुरी जी भी मौजूद हैं। बहन जी, एक बात पूछना चाहेंगे, अभी निर्मल बहन जी ने जैसे बताया ओवर थिंकिंग, सबसे ज़्यादा हम पेशेंट देखते हैं वो कहते हैं कि हम बहुत सोचते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, नींद नहीं आती, किसी से बात करने का मन नहीं करता, वो देर रात तक जागते हैं और सुबह बारह-बारह बजे तक उठते हैं। ओवर थिंकिंग को हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, अपने माइंड को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं?
देखिए, ओवर थिंकिंग का मूल कारण है कि बहुत सी बातों को हमने पकड़ कर रखा हुआ है। लाइफ में बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें छोड़ना बहुत ज़रूरी है। हम अक्सर करके जब क्लासेस लेते या लोगों से मिलते हैं तो एक उदाहरण हम हमेशा सामने रखते कि एक छोटा सा फूल है गुलाब का, यदि उसे हमने छोटा सा होते हुए भी अगर एक घंटा हाथ में पकड़ के रखा तो वो छोटा सा ही कुछ ग्राम का फूल हमें कई किलो का लगने लगेगा। तो हम भी लाइफ में ऐसे जीवन के बहुत छोटी-छोटी बातों को मन में होल्ड करके रखते हैं। तो बहुत सी बातों को जब तक लेट गो नहीं करेंगे, उनको छोड़ेंगे नहीं, तब तक हमारा ओवर थिंकिंग बंद नहीं होगा। और दूसरी मूल बात, अगर मैं जो देख रहे वातावरण उस हिसाब से लोगों के पास क्रिएटिव कामों की कमी है। अगर हम अच्छे कामों में, क्रिएटिव कामों में मन को लगाएँगे तो निश्चित है कि जो ओवर थिंकिंग या वेस्ट थिंकिंग हो रही है उससे बचा जा सकता है। मन मेरा है तो मन को कैसे चलाना वो भी मेरा काम है। और सबसे मेन बात, हमारे अंदर एक जो हम कहते हैं कि आंतरिक शक्ति चाहिए। हमारे पास ज्ञान की कमी नहीं है इस समय, कमी है तो शक्ति की। समझ सभी को है, तभी डॉक्टर के पास जाते हैं कि हमारे अच्छे विचार नहीं चल रहे हैं, ये ठीक नहीं है हमारे लिए। तो ज्ञान होते हुए भी उसे परिवर्तन क्यों नहीं कर रहे? जैसे हम गाड़ी से कहीं जा रहे हैं, लाइट बहुत है गाड़ी में तो रास्ता दिखाई दे रहा है, पर अगर गाड़ी में फ्यूल नहीं है तो उस रास्ते को ओवरकम नहीं किया जा सकता। ठीक ऐसे ही सिर्फ ज्ञान नहीं, ज्ञान के साथ साथ meditation, जो योग जिसे हम कहते हैं, जिससे हमें पावर मिलती है, हम चार्ज होते हैं अंदर से, वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
जिस समय हम meditation की प्रैक्टिस करते हैं, हम आंतरिक रूप से चार्ज होने लगते हैं और जब हमारी सोल रूपी बैटरी चार्ज होती है तो जो वेस्टेज है वो ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाता है, कम हो जाता है। उसके लिए हमें मेहनत नहीं करनी पड़ती। तो वेस्ट को निकालने का प्रयास कभी नहीं करें, बल्कि अपने आप को चार्ज करने के लिए अपनी एनर्जी लगाएँ, पॉजिटिव चीज़ों को भरने में अपनी एनर्जी लगाएँ, तो वेस्ट ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाएगा।
देर रात तक जो उठे रहते हैं और मॉर्निंग में 11-12 बजे उठते हैं और अपना शेड्यूल उनका ऐसे ही रहता है। और आजकल कहते हैं कि सबसे ज़्यादा जो बीमारियों की वजह है वो डिप्रेशन और स्ट्रेस है। <clears throat> दोनों ही बीमारियाँ, शुगर की बात करें या बीपी की, उसका वजह कहते हैं कि स्ट्रेस या डिप्रेशन है कहीं ना कहीं। आप क्या कहना चाहेंगे कि हमें किस, हमारा शेड्यूल कैसा होना चाहिए, सुबह का, रात का, किस तरह शेड्यूल होना चाहिए?
हमारी जो संस्कृति है, हमारे यहाँ कहा जाता है या कोई भी संस्कृति में एक बात बहुत अच्छी सिखाई जाती है कि जल्दी सोना जल्दी उठना, हाँ, जिसको कहते हैं सवेरे सोना सवेरे उठना। क्यों? क्योंकि प्रकृति ने जो हमारा शरीर बनाया है इसके अंदर एक ऑटोमेटिक सिस्टम क्लॉक लगाया हुआ है, जिसके हिसाब से प्रकृति के साथ अगर चलेंगे तो प्रकृति के बीच रहते तो हेल्दी रहेंगे। अगर प्रकृति के साथ रह के प्रकृति के अपोजिट चलेंगे हम तो कभी भी हेल्दी नहीं बनेंगे, क्योंकि हमारा शरीर पंच तत्वों का है, हमारे आसपास पंच तत्व है, तो हमें उसी हिसाब से चलना है। तो हमें प्रकृति बताती है सूर्योदय हो गया मतलब उठना है और सूर्यास्त हो गया मतलब सोना है। तो हमें आदत डालनी होगी। देखिए, हम पहले एक समय था जब जल्दी सोते जल्दी उठते, पर अब धीरे धीरे लाइफस्टाइल हमने ऐसा बनाया है, किसी और ने बना के नहीं दिया है। हमने सोच लिया है कि बस हम देर तक सोते तो देर तक उठना है, और उसका मूल कारण है हम मोबाइल, लैपटॉप, टीवी, ये सब साधनों का प्रयोग करते। आप कीजिए इनका उपयोग, पर एक अपने ऊपर इतना तो एक नियम बनाए कि ठीक है दस माना बस, इसके बाद मुझे इन साधनों का प्रयोग नहीं करना है। आवश्यकता के हिसाब से करें तो ऑटोमेटिक आप जल्दी सोएंगे तो आपको उठाने की ज़रूरत नहीं, आप जल्दी खुद ही उठ जाएंगे। देर से सोते इसलिए देर से उठते हैं, अगर जल्दी सोएंगे तो जल्दी उठेंगे।
आहार विहार में क्या चेंजेस आने चाहिए, आप क्या कहेंगे?
हाँ,
जैसे जंक फूड बहुत खाते हैं अब, और उसी की वजह से क्या है, लेजीनेस बढ़ती है, लेजीनेस बढ़ेगी ओबेसिटी होएगी, ओबेसिटी के बाद फिर वही टेंशन, स्ट्रेस और डिप्रेशन। आहार विहार को लेके आप क्या कहना चाहेंगे?
आहार विहार के लिए हम कहेंगे कि जैसे कहा जाता है जैसा अन्न वैसा मन। तो अगर हमारा आहार, जैसे मैंने पहले भी कहा कि हम प्रकृति के हिसाब से चले, प्रकृति से पंच तत्वों से बना शरीर हमें नेचुरल फूड लेने की प्रेरणा देता है। ईश्वर ने हमारा शरीर प्रकृति ने इसी हिसाब से बनाया है कि हम शुद्ध, सात्विक और फ्रेश फूड ले। तो जैसे भोजन का नाम है फास्ट फूड, तो आप फास्ट फूड खाएंगे तो फास्ट थिंकिंग होगी, फास्ट थिंकिंग होगी तो फास्ट डिजीज़ आएँगे, फास्ट डिजीज़ आएँगे तो फास्ट आपकी डेथ भी आएगी। तो बेटर है कि हम नेचुरल फूड लें, नेचुरल लाइफ होगी, नेचुरल हमारा सिस्टम बॉडी का चलेगा। तो इसलिए जैसा अन्न वैसा मन, इस कहावत को सिर्फ कहावत नहीं समझे, परंतु इसका प्रैक्टिकल हम अनुभव करें।
देश में जो नशे के खिलाफ सबसे बड़ा आंदोलन था उसके उसको लड़ा था एसपी चौहान जी ने। इन पे मूवी भी बन चुकी है, सबने देखी है, एसपी चौहान स्ट्रगलिंग मैन। कह सकते हैं कि जो डिजिटल का इतिहास है उसमें दो सालों में सबसे सक्सेसफुल मूवी रही है। सबसे पहले तो उसकी शुभकामनाएं सर, आपकी फिल्म देश की सबसे सक्सेसफुल मूवी रही है और बायोपिक में तो सबसे बड़ी बात है।
तो मैं देश के लोगों का धन्यवाद करना चाहूँगा, विदेश के लोगों का भी। ये movie SP Chauhan struggling man सौ करोड़ से ज़्यादा लोग देख चुके हैं। ये लोगों की सोच को भी दर्शाता है, अगर अच्छी चीज़ पेश की जाए तो लोग उसमें दिलचस्पी लेंगे। तो ये प्ली के लोग गलत देखना चाहते हैं, ये टोटली रॉन्ग है।
देखो सर, जो अभी हम चर्चा, आज जो हमारा विषय भी है डिप्रेशन को लेके है, सबसे मूल रूप जो कारण है जो घर टूट रहे हैं कोविड के बाद, कहते हैं कि पति पत्नी पहले साथ नहीं रहते थे तो वो साथ रह रहे थे, जैसे ही वो दो साल एक साथ रहे तो उसके बाद तलाक के मामले बढ़ गए। घर टूटने का, अकेलेपन का सबसे बड़ा मूल कारण क्या मानते हैं आप?
बेवफाई। मैं ऐसा कहूँगा कि आज रिश्तों में बेवफाई ने बहुत ज़्यादा स्थान ले लिया है। इसका कारण अभी मेरे से पूर्व जो बीके बहनों ने, निर्मल बहन ने और माधुरी बहन ने बात रखी है, मूल में कारण यही है कि आज हम सत्यता और पवित्रता से दूर हटते जा रहे हैं और उसके नुकसान का हमें पता ही नहीं था कि अगर सत्यता को छोड़ देंगे, पवित्रता को छोड़ देंगे तो उसका रिजल्ट ये होगा कि हमारी तमाम खुशियां छिन-भिन हो जाएंगी। किसी को अंदाजा ही नहीं था कि बेवफाई इस तरह हमारे जीवन को आके घेर लेगी कि हमारे रिश्ते बचेंगे नहीं, हमारी खुशियां नहीं बचेंगी, हमारा आनंद तो गायब बहुत पहले ही हो चुका है। तो इसका मेन जो कारण है परिवार टूटने का, आज समाज में हम देखते हैं कि एक गलत तरीके का प्रचार प्रसार जो टीवी, नेट के माध्यम से, गूगल के माध्यम से हमारी जनरेशन के बीच में आया है, उसमें एक बात ही दिखाई जाती है कि व्यक्तिगत खुशी के लिए चाहे किसी को धोखा दो, डिच करो, बेवफाई करो, अपने मन की पूरी करने के लिए किसी की परवाह मत करो। दिन रात 24 घंटे ये प्रचार हमारे समाज में डिजिटल माध्यम से और तरह तरह के जो तरीके हैं उनसे चलाया जा रहा है। मैं यहाँ खैर ये भी जोड़ना जरूर चाहूँगा कि समाज का एक ऐसा वर्ग जो पूरे समाज को गलत रास्ते पे ले जाना चाहता है, आज उनका आधिपत्य है प्रचार मीडिया पर। तो परिवार टूटने का और हमारी खुशियाँ लुप्त होने का जो मेन वजह है वो है आपसी संबंधों में बहुत दरार, और दरार की मेन वजह है बेवफाई, और बेवफाई आने की मेन वजह है पवित्रता और सत्यता से दूर हटना। और ये जो हटने का प्रोसेस चला है, परमपिता परमात्मा ने जो हमें गुण बख्शे थे, जो प्यार और मोहब्बत का सबक सिखाया था, उसको हम छोड़ के जो नकली की मोहब्बत है, जो फिल्मी स्टाइल की मोहब्बत है, उसकी तरफ चकाचौंध की तरफ चले गए और हम धोखा खा बैठे, जिसको प्यार और मोहब्बत समझ बैठे, सही में तो वो बेवफाई की नींव डाल दी हमने। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आज भी हम समाज में चाहते हैं कि हमारा परिवार जुड़ा रहे, कोई पति चाहता है कि उसकी पत्नी उससे बेवफाई ना करे, कोई पत्नी चाहती है कि उसको पति उससे बेवफाई ना करे, इसका एकमात्र रास्ता है कि वो अच्छी सोच से जुड़े, अच्छे ऐसे मिशन से जुड़े जहां वफा सिखाई जाती है, जहां सत्यता और पवित्रता के रास्ते पे चलना सिखाया जाता है। और मैं निसंकोच आज समाज को, देश को कहना चाहूँगा कि वो रास्ता ब्रह्मा कुमारी का है। प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी में अगर आप एक बार आएं तो आपको पता चलेगा कि वफा और बेवफाई के बीच का जो फर्क है उसकी शिक्षा यहीं पे मिलती है। परमपिता परमात्मा ने हमारी बहनों के माध्यम से ये प्रचार शुरू किया हुआ है 1936 से कि अच्छा परिवार, सुखी परिवार और वफादार परिवार कैसे बन सकता है। और आपका सौभाग्य है कि अभी-अभी तीन दिन का एक कार्यक्रम चल रहा है सेक्टर नौ में, जो ब्रह्मा कुमारी का ऑफिस है, आश्रम है, वहाँ पे भिलाई से मध्य छत्तीसगढ़ से हमारी बहन आई हुए हैं। वो चार बजे से लेकर और साढ़े छः बजे तक ऐसी शिक्षाओं का व्याख्यान कर रहे हैं। कल एक पहला लेसन था, पहला सेशन था, उसमें जो भी भाई बहन आए हुए थे वो अपने मुंह से ये कह रहे थे कि हमने इतनी जबरदस्त शिक्षा ली है कि हमारा मन बदल गया। तो आप आज भी आए और कल भी आए। आज मतलब मंडे है, कल ट्यूसडे है, दो दिन का कैंप और है, तो आप यहाँ आए। तो मैं ऐसा मानता हूं कि अगर आप दो दिन आएंगे तो आपको खूब पता चलेगा कि बेवफाई से घर टूट रहे हैं, घरों में प्यार खत्म हो रहा है, घर क्या पूरे समाज से प्यार मोहब्बत खत्म हो रही है, रहन सहन का तौर तरीका खत्म हो रहा है। तो इसके लिए अगर आप चाहते हैं कि आपका घर सुखी हो, आपका गली मोहल्ला सुखी हो, आपका समाज सुखी हो, ये सारा देश सुखी हो, उसके लिए उन शिक्षाओं को ग्रहण करना अति लाजमी है जो ब्रह्मा कुमारीज में दी जाती हैं। और अगर आप देखेंगे कि हमारी बहनों में जो वफा की मिसाल आपको मिलेगी, और जो करैक्टर की मिसाल मिलेगी, जो त्याग और कुर्बानी की मिसाल मिलेगी, वो वो बातों की बात नहीं है, वो देखने से ही आपको पता चल जाएगा बाहर जो दुनिया है वो कहाँ जा रही है और जो हमारी बहनों की ब्रह्मा कुमारीज की जो दुनिया है वो वफा, प्यार, मोहब्बत से भरी पड़ी है। तो ये फ़र्क आपको आने से पता चलेगा। तो आज आज के लिए भी मेरी रिक्वेस्ट है कि चार साढ़े चार बजे आप सेक्टर नौ में ब्रह्मा कुमारीज के आश्रम में आइए। यहाँ पर एक सेशन है दो घंटे का और फिर कल सेम टाइम है। तो मैं चाहूँगा कि आप मेरी जहाँ तक आवाज़ जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ। Thank you.